हाय एवरीवन, आज मैं लेके आई हूँ हरे मूंग का लड्डू। आयरन, प्रोटीन, फाइबर से भरपूर ये लड्डू है। ये आपकी सेहत को भी स्ट्रॉन्ग बनाता है। ये छोटे बड़े सभी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है दोस्तों। ये मैंने लिया है 500 ग्राम हरा मूंग लिया है, साबुत है। इसे अच्छे से धो लिया है, आप देख सकते हो। इसे दो पानी से मैंने धो लिया है और पानी निचोड़ के इसे कढ़ाई में डाल के पहले भून लेते हैं। अच्छे से इसे रोस्ट करना है जब तक इसका कलर ना बदली हो तब तक। और आंच जो है मीडियम फ्लेम रखे, लगातार चलाते हुए इसे रोस्ट करना है। और ये आखिरी में चटकने लगता है दोस्तों, तब समझ जाइएगा कि ये भुन चुका है। ये देख लीजिए, इसके कलर चेंज हो रहे हैं। अब इसे निकाल देती हूँ। छः सात मिनट मैंने इसे रोस्ट किया है। अब कढ़ाई में डालती हूँ घी और मैंने इसमें डाला है बेसन। डेढ़ सौ ग्राम बेसन भी है। बेसन ज़रूर डालें, बेसन डालने से लड्डू एकदम सॉफ्ट बनेगा और खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा दोस्तों। और मैंने घी ऐड कर दिया है, थोड़ा थोड़ा करके घी ऐड करें और गैस की आंच को एकदम स्लो रख दें ताकि ये जले ना। ऐसे ही चलाते रहना लगातार। फिर से मैंने घी डाला है। इसे कम से कम बारह से तेरह मिनट तक भूनते रहना लगातार चलाते हुए। आप देख सकते हो बढ़िया से भून रहा है। धीरे धीरे ऐसे ही चलाते हुए इसे भुनना है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है दोस्तों। बेसन के कलर भी चेंज हो चुके हैं। अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल देती हूँ। ये देख लीजिए, अब जो मूंग हमारा ठंडा हो चुका है, इसे पीस लेती हूँ मिक्सी में डाल के। एकदम बारीक फाइन पाउडर बनाना है दोस्तों। कितना भी बारीक इसे पीसते हैं फिर भी हाथों में क्रश आता है, यानी थोड़ा सा दरदरा रहता ही है। लेकिन मैंने इसे बारीक पीसा है, इसे चालने की ज़रूरत नहीं है। कढ़ाई में डाला घी और इसे भून लेती हूँ एक बार और, जो भी इसका कच्चापन है वो निकल जाए और खाने में स्वादिष्ट लगे। इसे चलाते हुए इसे भुनना है। एक बार ज़रूर बनाइएगा दोस्तों, खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। घी और ऐड कर दिया इसमें। एक ही बार पूरा घी ना नहीं डालना है हमें। ये देख लीजिए, पाँच से छः मिनट तक इसे मैं भूनूँगी। अच्छी सुगंध आ रही है इसकी। अब इसे भी उसी थाली में निकाल देती हूँ जिसमें मैंने बेसन निकाला है और फैला देती हूँ ठंडा होने के लिए। मिक्स कर दिया और कढ़ाई को सफ़ा करके उसमें घी डाल दिया। ड्राई फ्रूट्स हैं, काजू, बादाम, मखाना, उसे भून लेती हूँ। ऐसे रोस्ट कर लेते हैं दोस्तों तो लड्डू खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। कच्चापन बिल्कुल भी नहीं आता है। इसे भी थाली में निकाल दिया है। मिक्सी में डाल के थोड़ा सा हल्का सा मिक्सी चला लेना है। ये देख लीजिए, एकदम मोटा दरदरा ये तैयार हो गया। इसे भी मिक्स कर लिया है। अब अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ सारे। फिर कढ़ाई में डाला दो चम्मच के करीब पानी। गुड़ लिया है मैंने, गुड़ घुल चुका है। घुलने तक ही इसे पकाना है। ये देख लीजिए, अच्छे से घुल चुका है। थाली में डाल देती हूँ, सारे मिक्स कर लेती हूँ अच्छे से। बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों, बहुत ही झटपट से बन जाते हैं लड्डू। आप बिना फ्रिज के ही बाहर रख सकते हो, पंद्रह से बीस दिन तक खा सकते हो, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं।
अब मैं लड्डू बांध लूँगी। अब ये काफ़ी गर्म है, लेकिन इसे बांधना है मुझे। फटाफट से बांध लेती हूँ। ये देख लीजिए कितना प्यारा लग रहा है। और बेसन इसमें ज़रूर डालें, बेसन डालने से लड्डू सॉफ्ट बनेंगे। अगर आप इसमें बेसन नहीं डालोगे तो मिल्क पाउडर भी डाल सकते हो। बिना बेसन के बनाओगे तो बहुत ही हार्ड बनेगा ये। ये देख लीजिए, ऐसे ही सारे लड्डू मैं बांध लूँगी। ये लड्डू हमारा तैयार है दोस्तों। बनाना बहुत ही आसान है दोस्तों, बनाइएगा। घर परिवार में छोटे बड़े सभी इसे खा सकते हैं, सबके लिए फ़ायदेमंद है। ठंडी का सीजन है। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें। मैं आप लोगों को तोड़ के दिखाती हूँ एक लड्डू। देख लीजिए कितना सॉफ्ट बना है ये, देख लीजिए। तो बेसन ज़रूर डालिएगा और स्वादिष्ट लड्डू पाइएगा। चलिए बाय बाय।